जैश्वी कृष्णा स्वागत है आपका सार्थित्रिश्ला के साथ कैसे हैं आप लोग कैसे हैं घर में सब जरूर बताईएगा आज मैं आपसे जिस विशे पर बात करने वाली हूँ ये है एक ऐसा विशे जिसे हर कोई अपने जीवन में करना चाहता है ऐसे तीन चमतकारी मंत्रिया ऐसे तीन चमतकारी शब्द बोल देने से आपकी हो जाए हर मनो काम ना पूरी ज्यादा मेहनत ना करनी पड़े बहुत ज्यादा लंबे काम ना करने पड़े चौराहे पर ना जाना पड़े किसी पीपल के पेड़ की पूजा ना करनी पड़े किसी मंदिर में बार बार जाकर पंडितों से कोई यग या प्रतिष्ठा ना करानी पड़े वैसे तो मैं आपको सच बताओं, वो करना बहुत पुर्णे का काम होता है मैं अगर आपको कोई पीपल का उपाए बताती हूँ, चोराय का उपाए बताती हूँ या मंदिर का या पंडितो द्वारा पूजन बताती हूँ तो आप ये भी समझे कि उससे केवल एक आपकी मनोवांशित इच्छाएं पूर्ण नहीं होती साती सात में आपके परिवार का, आपके कुल का, आपका अपना बहुत सारा बिगड़ा भाग्य जुड़ जाता है आपको पुन्ने की प्राप्ती होती है और इश्वर का आश्रवाद प्राप्त होता है पर चलिए, बहुत सारे लोगों के साथ बहुत सारी दिक्कते होती है उन्हें ऐसा लगता है, हमारे पास टाइम नहीं है, हम बहुत बिजी हैं परिवार में हम इस तरीके से हैं कि joint family है हम बाहर नहीं जा सकते या हम घर में ये बता के जाएं कि हम people का उपाए करने जा रहे हैं या चौराओ का उपाए करने जा रहे हैं तो घरवाले जाने ही नहीं देंगे वो कई ना कई हमारे लिए दिक्कत कर देंगे तो ऐसे लोगों के लिए ये सरल और बहुत छोटा सा उपाए में लेकर आई हूँ जिससे आपकी मनोकामना भी पूरी हो जाएगी और किसी को पता भी नहीं चलेगा कि हमने ये छोटा सा उपाए चुपचाप कर डाला तो चले मेरी जन बताएं आपको लेकिन इससे पहले ये तो बता दूँ कि मैं कौन हूँ मैं आपके अस्ट्रोलाजर हूँ वास्तू शास्त्री हूँ चैरा भी पढ़ती हूँ आवाज भी पढ़ती हूँ और हातों की लकीरे भी पढ़ लेती हूँ चुकिए आपकी सार्ती हूँ इसलिए आपको जीवन का सार बताने चली आती हूँ आपके जीवन की बहुत महत्पून बातों के अंदर ये भी एक बहुत महत्पून चीज होती है, जिसे आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ, सुबह जब हम उठते हैं, हम नहाते हैं, धोते हैं, इश्वर का नाम लेते हैं, इश्वर से अपने मन की बाते कहते हैं, पूर हमारी बहुत सारी बादें इश्वर तक पहुँचती हैं अगर हम कुछ अलग दुनिया की बात करें तो ऐसा कहते हैं कि रात्री के वक्त हमारी कुछ मातicular बहुत सारी ऐसी डेवीय शक्तिया और बहुत इसी वर्ड में अगर बोलूं तो एंजल्स परियां होती हैं जो हमारे मन की बातों को सुनकर हमें आश्रवात देकर हमारी मनों कामनाओं की पूर्ति करती हैं और ऐसा सिर्फ दादी नानी की कहानियों में नहीं होता बलकि हकीकत में भी होता है इसी लिए रातरी के समय आपको आई जाती है करने के लिए जैसे अंजल नंबर देती हूं ताकि आप जब वह एंजल लिखें बोलें तो एक एंजल जो आपकी हैं जो आपके लिए इश्वर ने जिने बनाया है जिने आपके साथ भेजाया आपका प्रति निधित्व करने के लिए और ऐसे ही बहुत सारी देवी देवता हमारे इच्छाओं को सुनने के लिए रात्री में ब्रह्मन करते हैं और हमारी मनो कामना को जानकर आश्रवाद दे देते हैं पता नहीं कब किस रात में आपका भी नंबर आ जाए और पता नहीं कब आपकी बोली हुई बात उनकी कानों तक पहुंच कर आप को तथा अस्तु के रूप में मिल जाए तो जरूर करिए रात को सोने से पहले इन तीन शब्दों का प्रियोग और अपनी मनों कामना पोल दीजिए पूरा समझ लीजे करना कैसे है इस कारे को गलती और तूटी होती है तो ही कारे असंभव होता है अगर आप तरीके से करेंग यह excuse नहीं चाहिए कि तामे का ना लोटा हो तो क्या करें तामे का लोटा नहीं होगा तो कैसे करेंगे मुझे नहीं पता आपको तामे का लोटा अरेंज करना ही है अगर आपको यह कारे करना है तो तामे का लोटा ले लेंगे उसके उपर आप रोली से साथ टीकियां लगा देंगे, उसके बाद इस लोटे के अंदर आप चावल डाल देंगे और इसे आप धक कर रख देंगे, कहां रखेंगे? आप अपने घर के नौर्थ पोर्शन में इसे धक कर रख देंगे, ऐसी जगे रखेंगा, किसी बच्चे का हाथ लगकर ये ढूलना जाए, ऐसी जगे र सोते वक्त आपको बोल देना है ये एक मंत्र विश्णु मायती अपराजिता इस शब्द को बोलने के बाद आपको ग्यारा बार भगवान विश्णु के नाम का स्मरण करना है उसके बाद आपको तीन बार अपनी मनों कामना बोल देनी और ये जो मैंने आपको मंत्र बोला न विश्नु का नाम लीजेगा और फिर तीन बार अपनी मनो कामना बोल दीजेगा हफ़ते के किसी भी दिन से आप ये कार्य चालू कर सकते हैं मेरी तरफ से डेज का कोई आपके उपर पाबंदी नहीं है अब आप रात को ये बोलकर अपनी मनो कामना बोलकर सो जाएए अगले दिन सुबह इस लोटे के जल को ले जाकर आप किसी पौधी में डाल दीजे अगर वो व्रक्ष या पौधा काटेदार नहीं होगा तो आपको और जल्दी और बहुत जादा एफेक्ट मिलेगा लगातार तीन दिन ये कारे करिए और फिर देखिए आपकी मनो कामना कैसे हो जाएगी तो किसी गरीब को अपने हाथ से कुछ खाने को जरू खिला दीजेगा सर्दी का मौसम आ रहा है किसी को गरम कपड़ा दे दीजेगा पक्षियों को डाना डाल दीजेगा पशू को कुछ खिला दीजेगा जो पुन्य कर सकते हैं जरूर करिए जब आपको देना बिल्कुल मत भूलिये मैं फिर आउंगी कुछ नया कुछ अलग कुछ अद्बूर लेकर तब तक के लिए मेरी जान मुस्क कुराते रहिएगा रिष्टों में मजबूती बना के रखिएगा अपने सार्थी के साथ यूँ जुड़े रहिएगा प्यार देते करते हैं मैं जल्द आपसे मिलने आउंगी तब तक के लिए राधे कृष्णा सार्थी मात रश्ला ज्योतिश के क्षेत्र में विश्व विख्यात ताम है ज्योतिश शास्त्र में पीच्टी मात रश्ला पिछली 22 वर्शों से ज्योतिश की सभी परंपराकत विधाओं के सा साथ अनेक दुरलब गुडविधाओं जैसे परचाई एवं लव्स के अध्यन से अपनी सटीक भविश्यवानी और पूर्वानुमान के लिए विख्यात हैं अपने उपायों द्वारा लाखों लोकों का जीवन सवार्चुकी मात रश्ला लगातार 2016 से जोतिश विभूश अवार्ड से सम्मानित किया था और साल 2016 में उन्हें राजस्तान में बेस्ट अस्ट्रोलजर के अवार्ड से नवाजा जा चुगा है